प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने G20 की वर्चुअल समिट की अध्यक्षता की। इस दौरान उन्होंने इजराइल हमास जंग को लेकर कहा, हम मानते हैं कि आतंकवाद हम सभी को अस्वीकार्य है। हमास ने 150 कैदी फिलिस्तीनियों के बदले 50 बंधकों को छोड़ने का फैसला किया है। हम इस फैसले का स्वागत करते हैं। उम्मीद है कि जल्द बंधकों को छोड़ा जाएगा। भारत की प्रेसिडेंसी में G20 को पीपल्स ट्वेंटी की पहचान मिली। वहीं PM मोदी ने कहा, भारत की प्रेसिडेंसी में G20 को पीपल्स ट्वेंटी की पहचान मिली है। वर्चुअल समिट के पहले भारत ने 9-10 सितंबर को दिल्ली स्थित भारत मंडपम में G20 मेजबानी की थी, जिसमें दुनिया के तमाम राजनेता शामिल हुए थे। तब PM मोदी ने ब्राजील के राष्ट्रपति लूला डा सिल्वा को अध्यक्षता सौंपते वक्त कहा था कि इस मीटिंग में हमारी ये जिम्मेदारी है कि जो सुझाव आए हैं उनको भी एक बार फिर देखा जाए कि उनकी प्रगति में गति कैसे लाई जा सकती है। मेरा प्रस्ताव है कि हम नवंबर के अंत में G20 का एक वर्चुअल सेशन और रखें। उस सेशन में हम इस समिट के दौरान तय विषयों की समीक्षा कर सकते हैं। इसी को लेकर G20 के सभी देशों ने वर्चुअली हिस्सा लिया।
आज हमारा एक साथ आना इस बात का प्रतीक है कि हम सभी मुद्दों के प्रति संवेदनशील हैं और इनके समाधान के लिए एक साथ खड़े हैं। हम मानते हैं कि आतंकवाद हम सभी को अस्वीकार्य है। सिविलियंस की मौत कहीं भी हो निंदनीय है। आज हुए हॉस्टेजेस के रिलीज के समाचार का हम स्वागत करते हैं। उम्मीद करते हैं कि सभी हॉस्टेजेस जल्दी रिहा हो जाएंगे। मानवीय सहायता का समय से और निरंतर पहुंचना आवश्यक है। ये सुनिश्चित करना भी जरूरी है कि इजरायल और हमास की लड़ाई किसी तरह का क्षेत्रीय रूप धारण न कर ले। आज संकटों के जो बादल हम देख रहे हैं, वन फैमिली में वह ताकत है कि हम शांति के लिए।